So hey guys and welcome back to my channel. दोस्तों आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूं कि अपनी वीडियो के अंदर shake effect कैसे लगा सकते हो। वैसे यहाँ पर जो मैं shake effect लगाता हूँ वो वीडियो स्टार से लगाता हूँ, पर आज मैं आपको android mobile से बताऊँगा कि आपको android mobile से कैसे shake effect को लगाना है। उसी के साथ साथ यहाँ पर अपन smoke effect भी ऐड करना सीखेंगे अलग अलग तरीके से। और यहाँ पर अपन जो fire effect होता है ना वीडियो के आउटसाइड में, वो भी यहाँ पर अपन लगाना सीखेंगे। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखना, स्किप मत करना। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe ज़रूर कर लेना। और एक बात और, जिनके पास काइन मास्टर नहीं है तो ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, तो आप मुझे मैसेज कर देना तो मैं आपको काइन मास्टर का लिंक दे दूंगा। तो चलो अपन वीडियो की ओर बढ़ते हैं। तो गाइस अपन आगे काइन मास्टर ऐप के अंदर। काइन मास्टर ऐप के अंदर आने के बाद प्लस के आइकन पे क्लिक करके नाइन इस क्यू सिक्सटीन लेना है। उसके बाद आपको मीडिया पे क्लिक करके अपनी वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं एग्जांपल के लिए अपनी कोई सी भी वीडियो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने वीडियो को सिलेक्ट कर लिया है। अभी इसके अंदर कोई सा भी इफेक्ट अपन ने नहीं लगाया। अब यहाँ पर अपन इस इफेक्ट को लगाएंगे। तो सबसे पहले अपन smoke effect लगाते हैं। अब smoke effect के लिए आपको लेयर पे क्लिक करना है, मीडिया पे आना है और यहाँ पर आपको एक वीडियो को ले लेना है। तो आपको ये वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो के अंदर आपको अलग अलग smoke effect मिल जाएंगे डिफरेंट टाइप से, ठीक है। तो आपको करना क्या है, ऐसे इसको रोटेट कर लेना है, ठीक है। रोटेट करने के बाद क्या करना है, आपको इसको ऐसे फुल स्क्रीन पे सेट कर देना है। फुल स्क्रीन पे जैसे सेट करोगे उसके बाद ऐसे नीचे जाना है। यहाँ पर आपको ब्लेंडिंग दिखेगा, तो यहाँ पर आपको ब्लेंडिंग पे जाने के बाद स्क्रीन लिखा रहा है, इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। अब क्लिक करने के बाद देखो ये smoke effect यहाँ पर ऐसे कुछ आ रहा है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर आप इसकी ओपेसिटी को कम ज़्यादा कर सकते हो। smoke effect आपको कैसा दिखाना है, हल्का दिखाना है या डार्क दिखाना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप एडजस्टमेंट कर सकते हो। उसके बाद इसके अंदर बहुत सारे smoke effect है, तो जहाँ से आपको लगाना है ना वहाँ तक, वहाँ से आप इसको ऐसे ट्रिम कर दो, ठीक है। इतना मैंने ट्रिम कर दिया, इसको आगे आगे घसीट के लिए आओ, ठीक है। तो देखो ये इस तरीके से आएगा, आएगा, ठीक है। तो ये तो हो गया smoke effect, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर अपन एक इफेक्ट और लगाना सीखते हैं, फायर वाला। अब फायर वाला इफेक्ट कैसे लगाते हैं, तो यहाँ पर देखो ये यहाँ पर अपन फायर वाला इफेक्ट लगाएंगे तो आप लेयर पे क्लिक करना और यहाँ पर आपको क्या करना है, ऐसा आपको ओवरले लिखा रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। ओवरले पे जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको इस देखो स्टोर पे आपको जाना है। स्टोर पे जाने के बाद यहाँ पर आपको स्टोर ऐसा खुलेगा। स्टोर खुलने के बाद यहाँ पर ऐसे इसको स्क्रॉल करना नीचे नीचे, ठीक है। नीचे नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आपको एक इफेक्ट मिलेगा, ये वाला। ये देखो, ये देख सकते हो आप, इस पर लिखा रहा है ये फायर बॉर्डर, ठीक है। इसको आपको क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर ये ऐसा कुछ आएगा। उसके बाद आपको ऐसे क्लिक करना है तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये फायर वाले ऐसे आपको इफेक्ट मिल जाएंगे। तो आपको क्या करना है, इसको ऐसे रोटेट, पहले वाले इफेक्ट को लेना है और इसको ऐसे रोटेट कर लेना है। रोटेट करने के बाद सबसे पहले तो इसको ऐसे बड़ा कर देना है और बड़ा करने के बाद इसको यहाँ पर ऐसे लगा देना है, ठीक है। ये हमने लगा दिया। उसके बाद इसको चला के देखते हैं तो ये देखो ये इस तरीके से ऐसे कुछ आएगा। उसके बाद हमको इसको लेफ्ट में हमने लगाया। अब राइट में लगाने के लिए आपको ऐसे वापस क्लिक करना है, थ्री डॉट पे क्लिक करना है और डुप्लीकेट कर देना है, ठीक है। तो इसका डुप्लीकेट आ जाएगा। डुप्लीकेट आने के बाद इसको आपको ऐसे इधर की तरफ यू करना है और यू करने के बाद आपको करना क्या है, इसको ऐसे रोटेट कर लेना है पहले, ठीक है, ताकि ये इसको रोटेट कर लेते हैं अपन, ठीक है। रोटेट करने के बाद इसको इसको भी यहाँ पे ऐसे लगा देना है। अब देखो यहाँ पर ये इस तरीके से ऐसे कुछ आएगा आपकी वीडियो के अंदर, बहुत ही कूल लगेगा, ठीक है। यहाँ पर हमने smoke effect लगाना सीख लिया, फायर वा, फायर वाला भी लगाना सीख लिया। अब हम लगाते हैं यहाँ पर shake effect. अब shake effect के लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको पहले आगे भेज देते हैं इतना, ठीक है। अब जहाँ से आपको देखो shake effect लगाना है तो shake effect के लिए आपको करना क्या होगा, देखो मेरे को यहाँ से लगाना है shake effect, यहाँ से, ठीक है। तो आपको करना क्या है, ऐसे वीडियो पे क्लिक करना है, सीजर पे क्लिक करके पहले इसको स्प्लिट कर देना है। स्प्लिट करने के बाद देखो यहाँ प्लस लिखा रहा है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको वापस स्टोर में जाना है। स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको ये एक तो ये शेक इट वाला डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। शेक इट के बाद यहाँ पर आपको स्पीडी वार्प वाला डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। ये दोनों आपको डाउनलोड कर लेना है। आप चाहो तो और भी कर सकते हो, यहाँ पर आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। तो यहाँ पर अपन पहले शेक इट वाला लगाते हैं, ठीक है। शेक इट पे आप क्लिक करना, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको चार इफेक्ट दिखेंगे। मैं आपको एक एक करके अप्लाई करके बताता हूँ। देखो ये फर्स्ट, ये इस तरीके से शेक हो रहा है, ठीक है, देख सकते हो इधर की तरफ। अब इसके बाद यहाँ पर आप टाइमिंग सेट कर सकते हो इसकी, किस कितनी देर तक आपको दिखाना है shake effect, ठीक है। तो आपकी वीडियो एकदम अच्छी दिखेगी। तो यहाँ पर अपन देखो ये दो से दो सेकंड तक दिखाते हैं और उसके बाद हम इसको क्लिक कर देते हैं। उसके बाद एक बार चला के देखते हैं अपन, ये देखो ये shake effect, ठीक है। तो ये तो हो गया फर्स्ट। और और हमको लगाना है तो यहाँ पर देखो ये इस तरीके से ये वाला कुछ ऐसा आएगा, ठीक है, बहुत ही कूल लगेगा, ठीक है। उसके बाद टाइमिंग अपन सेट कर देते हैं यहाँ पर वन सेकंड की, ठीक है। उसके बाद और इफेक्ट अपन यहाँ पर लगाते हैं, वापस हम स्पीड सीजर पे जाते हैं और इसको स्प्लिट कर देते हैं और वापस हम प्लस पे क्लिक करते हैं और वापस शेक इट पे जाते हैं। इस बार अपन ये चौथा वाला लगाते हैं, चार नंबर का। तो चार नंबर का ऐसा है और तीन नंबर का ऐसा है, ठीक है। इसकी आप टाइमिंग सेट कर देना, आपको जैसे टाइमिंग लगानी है तो ये आपके shake effect लगेगा, ठीक है। उसके बाद हम और इफेक्ट लगाते हैं शेक वाले, तो आप स्पीड स्प्लिट कर देना और स्प्लिट करने के बाद वापस आप स्पीड, इस बार हम चलते हैं स्पीडी वॉप में, ठीक है। स्पीडी वॉप में जाएंगे तो हमको क्या इस पर क्लिक करना है, तो ये देखो ये इस टाइप से ऐसा कुछ आएगा, ठीक है। सेकंड वाले पे क्लिक करते हैं तो ये ऐसा आएगा, थर्ड वाले पे क्लिक करते हैं ये ऐसा आएगा, ठीक है। तो देख सकते हो आप एकदम अलग ही ट्रांजिशन हो रहा है, ठीक है, shake effect में, है ना।
तो आप ऐसे लगा सकते हो अपनी वीडियो के अंदर। मैंने आपको फायर वाला भी बता दिया, ये देखो इस बार एक बार चला के देखते हैं अपन, ये फायर वाला आ गया, ठीक है। फायर वाले के बाद यहाँ पर shake effect आएगा, ये shake effect, ठीक है, ये shake effect और ये shake effect, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अपन ने smoke effect भी लगाना सीखा है कि हम smoke effect कैसे लगा सकते हैं। तो आप देख सकते हो ये smoke effect यहाँ पर है, ठीक है, ये ऐसा है, ठीक है। तो आप ऐसे अपने वीडियो के अंदर smoke effect, shake effect ये सब लगा सकते हो। और आपको करना क्या है, यहाँ पर बस आपको लेयर पे जाना है, इफेक्ट पे जाना है और यहाँ पर आपको इफेक्ट को डाउनलोड कर लेना है। अगर आपको और कुछ चाहिए तो आप यहाँ पर ओवरले पे जाके भी यहाँ पर आप डाउनलोड कर सकते हो, बहुत सारे आपको स्टोर पे मिल जाएंगे, ठीक है। तो ऐसे आप अपनी वीडियो के अंदर लगा लेना इफेक्ट को। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe ज़रूर कर लेना। तो चलो मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में।